हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आशा है कि बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। आज हम आपको V four single phase motor है हमारी ये, इसकी winding करके दिखाएंगे डबल लेयर में। तो चलिए इसकी winding करके दिखाते हैं, जो कि हम single phase में बनाएंगे। तो चलिए दिखाते हैं आपको इसकी winding करके। देखिए इस प्रकार से हमारी इसमें चौबीस स्लाटें रहती है। इसमें हमको चार स्लाटें बीच में छोड़ना है और एक से छः पे हमारी कॉइल बिठाना है पहली। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हम तो सपोर्टर लगा लेना है। इसमें हमको पहली वाली जो कॉइल रहेगी हमारी एक से छः पे बैठेगी और इसको हम डबल लेयर में बना रहे हैं दोस्तों। तो चलिए, single phase की मोटर है हमारी ये डेढ़ एच पी की। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमारे इसके चार चार कॉइल के सेट है, जो कि हमारे दो सेट रहेंगे। ये देखिए, चार चार कॉइल के हमारे दो सेट रहेंगे इस प्रकार से। ये जो हमारी छोटी वाली कॉइल रहेगी इसमें हमारे टर्न कम रहेंगे दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले हमारी पहली कॉइल, फर्स्ट कॉइल बिठा के दिखाते हैं, जिसमें कि हमारे टर्न कम रहते हैं दोस्तों। इसमें इसमें हमारे टर्न रहेंगे नौ टर्न, नाइन टर्न रहेंगे सबसे पहली कॉइल में, क्योंकि दोस्तों इस ये हमारी इस पर डबल बैठेगी फिर कॉइलें। तो चलिए इस प्रकार से हमको इसको बिठा देना है और दूसरी साइड से हमको पेपर निकाल के इसमें वेज लगा देंगे दोस्तों। अभी के लिए वेज लगा देना है, वापस हमको वेज इसमें से निकालना पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि हमारी इस पर वापस से रनिंग की कॉइल, स्टार्टिंग की कॉइलें डबल से बैठेगी। ये अभी हम रनिंग की winding करके दिखा रहे हैं। इस प्रकार से हमको बिठा के कॉइल को भी जमा देना है। ये हमारी रनिंग की winding हो रही है दोस्तों। इस प्रकार से जमा दीजिए अच्छे से अंगूठे की मदद से। ये देखिए इस प्रकार हमको जमा देना है इसी साइड, इसी प्रकार से दूसरी साइड से भी हमको जमा देना है इसमें। और इसमें हम स्लू डाल देंगे, इससे हमारा ये सीरा जो तार नहीं चिल्लाएगा। और दोस्तों हमारा जो इनर रहेगा वो हमको राइट साइड से लेना है, निकालना है, और हमारा जो आउटर रहेगा वो हमारा लेफ़्ट साइड में आएगा। इस प्रकार से जमा देना। आप देखिए ये हमारी एक से छः पे इसका पीछे चार स्लाटें बीच में खाली है और एक से छः पे हमारी पहली कॉइल बैठी है। अब हमारी दूसरी कॉइल जस्ट इसके पास से एक से आठ पे बिठाना है हमको। तो चलिए बिठाते हैं जल्दी से।
ये देखिए, ये वाला सिरा हमको आउटर की विशेष ध्यान रखना है और कॉयल को अच्छे से सेट कर लेना है दोस्तों। कॉयलों को जितना बढ़िया से सेट करोगे उतने अच्छे तरीके से बैठेगी। देखिए दोस्तों, ये वाला जो हमारा आउटर उस साइड में था वो हमको घुमा के इस साइड में सीधे हाथ पे राइट साइड में लेना है। तो चलिए बिठा के दिखाते हैं। इसमें हमारी दोस्तों एक से जो छः पे जो कॉयल बिठाई है हमने, उसमें हमारे नाइन टन है, नौ टन, और एक से आठ में जो बिठा रहे हैं इस कॉयल में हमारे रहेंगे एटीन टन, अठारह टन रहेंगे। ये देखिए इस प्रकार से। और इसका एस डब्ल्यू जी हमारा वन वन रहेगा दोस्तों। इस प्रकार से हमको इधर की साइड से बिठा देना है बाकी का ये वायर। इसमें हमारे चार चार कॉयल के दो सेट लगेंगे रनिंग में दोस्तों, जो कि हमारी एक से छः पे जो कॉयल बैठेगी उसमें नौ टन रहेंगे, एक से आठ पे अट्ठारह टन रहेंगे, एक से दस पे भी अट्ठारह टन रहेंगे और एक से बारह पे भी अट्ठारह टन रहेंगे। ये देखिए इस प्रकार से हमको वेज लगा के अच्छे से जमा देना है। कॉयलों को बढ़िया से जमाना है दोस्तों हमको, ताकि हमारी रनिंग स्टार्टिंग की जो कॉयलें बिठाएंगे हम उसमें हमको दिक्कत ना आए। ये देखिए इस प्रकार से इस साइड से भी हमको जमा देना है। कॉयल आप रनिंग की जितनी बढ़िया तरीके से जमाओगे इतना हमको ऊपर की जो स्टार्टिंग की कॉयलें बिठाएंगे उनमें दिक्कत नहीं आएगी। अब हमको तीसरी कॉयल देखिए एक से दस पे लेना है, जो कि यहाँ से हमारी यहाँ पे पिच रहेगा, एक से दस पे पिच रहेगा। जस्ट ये कॉयल के पास से बिठाना है। जो हमारी इससे जुड़ी हुई कॉयल है वो हमको इससे बिठा देना है दोस्तों। तो चलिए ये भी बिठाते हैं। कॉयलों को सेट कर लेना है हमको। और बिठा देना है। इसमें भी हमको ये आउटर का विशेष ध्यान रखना है दोस्तों। जैसे कि हमें हम बता रहे हैं आपको, आउटर हमारा लेफ़्ट साइड से राइट साइड में घूम के हुआ आता है। तो इस प्रकार से हमको कॉयल बिठाना है ये बहुत ही बढ़िया तरीके से और बहुत इजी तरीके से बैठ जाती है दोस्तों ये हमारी कॉयल है। ये हमारी डेढ़ एच पी की मोटर है दोस्तों।
और कुछ स्लाटों के ऊपर भी रहता है दोस्तों टर्न, जैसे कि हमारा इसमें वन वन का S W G one one लगा हुआ है इसमें और टर्न अट्ठारह लगे हैं, तो इसमें स्लाट भी थोड़ी बड़ी है, उस कारण इसमें टर्न भी आ जाते हैं। नहीं तो आप वन जीरो के अधिकतर वन जीरो के उन्नीस टन अट्ठारह टन आते हैं दोस्तों मोटरों में। इस प्रकार से इसको कॉयल को जमा देना हमको। ये देखिए हमारी रनिंग की ये तीसरी कॉयल है पहले सेट की, इस साइड से भी जमा देंगे। ये हमारी डबल लेयर में बनेगी दोस्तों। इसमें जो हमारी पहली कॉयल जो हमने बिठाई है जिसमें कि हमारे नौ टन है, उस पर हमारी कॉयल स्टार्टिंग की वापस से डबल बैठेगी। तो वीडियो पे बने रहे लास्ट तक, पूरी जानकारी देंगे हम आपको। ये देखिए हमारी चौथी जो कॉयल है वो यहाँ से लगा के एक से लग एक से बारह पे हमारी आएगी। ये देखिए इस प्रकार से दोनों इस कॉयल के पास में ही आएगी। तो चलिए इसको भी बिठा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, और हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा दोस्तों, मैं इसमें इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन ही दे रहा हूँ, इसलिए मैंने ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाई है। पहले ही मैं जो जो इसमें पार्ट दिखाना वही दिखा रहा हूँ, तो आप अच्छे से समझ जाओगे। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमको बिठा देना है इसमें वेज, और वेज हमको सारी स्लाटों में कंपलसरी बिठाना है। ये देखिए कॉयल हमको बहुत ही बढ़िया तरीके से जमाना दोस्तों। उसमें हमको कॉयल जो स्टार्टिंग की कॉयल बिठाएंगे उनमें दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से जमाना है हमको। ये हमारी रनिंग की एक सेट बैठ गया है, चार कॉयलें। अब चार कॉयलें एक सेट, दूसरा सेट हमारा इसके जस्ट सामने बिठाना है हमको। तो चलिए इस प्रकार से इसको जस्ट सामने बिठा देना है हमको। और हमको ये जो कॉयल बिठाई है इससे तीन स्लाट छोड़ के चौथी स्लाट में बिठाना है इस साइड से, और इस साइड से भी तीन स्लाट छोड़ना और चौथी स्लाट में बिठाना। मतलब कि हमारा एक से छः पे पीछ रखना है पहले कॉयल का।
ये हमारा रनिंग का दूसरा सेट बिठा रहे हैं हम दोस्तों। ये देखिए, इसमें भी हमारे जो ये सबसे फर्स्ट वाली कॉयल है, इसमें भी हमारे नौ टन ही रहेंगे, नाइन टन। हमको ये वेज वापस से निकालना पड़ेगी दोस्तों, इसलिए अभी हम वेज इसलिए लगा रहे हैं कि हमारे तार ऊपर वापस से निकले ना, इसलिए ये वेज लगा रहे हैं इनमें, क्योंकि हम स्टार्टिंग की कॉयल बिठाएंगे तो वापस से हमको निकालना पड़ेगी। स्टार्टिंग की कॉयल हमारी इसके ऊपर डबल बैठेगी दोस्तों। ये देखिए, इसका भी इनर हमको राइट साइड में रखना है और आउटर हमारा, इनर हमारा राइट साइड में रहेगा और आउटर हमारा लेफ़्ट साइड में रहेगा दोस्तों। ये तार की विशेष हमको ध्यान रखना है दोस्तों के हमारे जो सिरे हैं इसी प्रकार निकालना है हमको। ये देखिए, अब हमारी दूसरी कॉइल जो है इसके जस्ट पास से बिठाना है, जो कि हमारी एक से आठ पे आएगी, जो इससे हमारी जुड़ी हुई कॉइल है वो। तो चलिए ये दूसरी कॉइल भी हम बिठा के दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जो आउटर है जो लेफ़्ट साइड से निकलता है वो हमारा राइट साइड में आना चाहिए दोस्तों। इस प्रकार से हमको कॉइल को बिठाना है, सेकंड वाली कॉइल को। और तार कॉइल अच्छे से सेट कर के आप बिठाओगे तो बहुत बढ़िया तरीके से बैठ जाएगी, आपको दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए, बहुत बढ़िया तरीके से बैठ जाती है हमारी कॉइलें इस प्रकार से बिठा देना है हमको। और जो हमारे वायर जो रह जाते हैं दोस्तों, उसमें क्या है, हमारी एक मोटी वाली वेज लेना है हमको और उसको जो एक सिरा है उसको नुकीला बना लेना है, जिससे हमारे तार बहुत ही आसान तरीके से जो बचे हुए रहते हैं वो बिठा सकते हैं हम इस प्रकार से। ये देखिए, इस प्रकार से इसको कॉइल को जमा देना है और दूसरी साइड से भी हमको ये कॉइल जमा देना है अच्छे से। ये देखिए दोस्तों, ये जो हमारे हमारा आउटर रहता है ये हमारा लेफ़्ट साइड में ही निकलेगा सारी कॉइलों का।
लेफ़्ट साइड से होके राइट साइड में जाता है दोस्तों। ये देखिए हमारी दूसरी कॉइल भी हो गई है। अब हमको तीसरी कॉइल एक से दस पे बिठाना है दोस्तों। ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ पे जस्ट ये कॉइल के पास में बिठाते रहना है हमको। ये हमारी रनिंग की winding हो रही है दोस्तों। ये देखिए हमारा जो आउटर है लेफ़्ट साइड से राइट साइड में आना चाहिए। इस प्रकार से ये भी कॉइल हम बिठा देंगे। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये देखिए इस प्रकार से हमको जमा देना है। इस प्रकार से बहुत ही बढ़िया तरीके से वापस से हमको वेज लगा देना है। वेज लगा के हमको कॉइल जमा देना है अच्छे से। कॉइल हमको दोस्तों दोनों साइड से कंपलसरी सारी कॉइलों को एक से एक जैसी जमाना है। ये देखिए दोस्तों, ये भी जमा दी हमने। अब हमारी लास्ट कॉइल बची है रनिंग की दोस्तों, जो कि हमारी एक से बारह पे पिच रहेगा जिसका। ये देखिए, ये यहाँ पे हमको बिठा देना है। और दोस्तों पिच किसको कहते हैं? पिच हम इसी को कहते हैं जहाँ पे हमारी कॉइल बैठती है, बिठाते हैं, जो स्लाट रहती है हमको हमारी, उसी को पिच बोला जाता है दोस्तों। ये देखिए, ये हमारा आउटर लेफ़्ट साइड से राइट साइड में आना चाहिए और ये जो हमारा सिरा जो इस साइड में है वो इस राइट साइड वाला वो हमारा इस लेफ़्ट साइड में आना चाहिए। इस प्रकार से हमारा लास्ट की कॉइल बैठेगी दोस्तों। तो चलिए ये बिठाते हैं, फिर आपको हम स्टार्टिंग की भी कॉइलें बिठा के दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी लास्ट वाली कॉइल है, इसको भी हमने बढ़िया से जमा देना है।
इस साइड से भी हम जमा देंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये जमा दिए। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारे तार जो है इस प्रकार से जोड़ना है। हमारा राइट साइड से लेफ़्ट साइड में आ जाएगा, ये आमने सामने आएगा दोस्तों। ये हमारा अंदर के अंदर इसमें कनेक्शन भी हो जाता है। ये हमारी रनिंग की winding कंप्लीट हो चुकी है। देखिए अब आपको हम इसकी स्टार्टिंग की winding करके दिखाते हैं दोस्तों। तो चलिए, ये हमारी स्टार्टिंग की winding की कॉइलें बनाई है हमने दोस्तों। तो इसमें हमारे तीन तीन कॉइल के दो सेट रहेंगे दोस्तों। ये देखिए, तीन तीन कॉइल के हमारे दो सेट रहेंगे इसमें। ये हमारी तीन तीन कॉइल के दो सेट रहेंगे इसमें। चलिए, सबसे पहला सेट हमको कहाँ बिठाना आपको दिखाते हैं। ये जो हमारी सबसे पहली वाली कॉइल बिठाई थी जो हमने, उसमें हम वहाँ से लेके वहाँ पे बिठाना है हमको, जो कि हमारा पिच आएगा इसका एक से आठ पे। ये वाली वेज हमको निकाल देना है दोस्तों इस प्रकार से दोनों साइड की। और इस पर अब हमारी डबल कॉइलें बैठेगी दोस्तों। ये हमारी स्टार्टिंग की winding हो रही है। ये देखिए, ये हमने कॉइलें, ये जो वेज निकाल दी है, यहाँ पे हमारी यहाँ से लेके और यहाँ पे बैठेगी दोस्तों, डबल बैठेगी जो कि हमारी, जो कि हमारा इसका पिच रहेगा एक से आठ पे पहली कॉइल का। तो चलिए सबसे पहली कॉइल आपको बिठा के दिखाएंगे हम इसमें दोस्तों। अब ये देखिए, हमने पहली कॉइल ले ली है। इस ये देखिए दोस्तों, ये हमारी पहली कॉइल है। इसमें हमारे टर्न जो रहेंगे वो चौदह टर्न रहेंगे, फोर्टीन, क्योंकि ये हमारी डबल बैठ रही है दोस्तों। देखिए इस प्रकार से हमको इसको डबल बिठाना है, इसलिए इसको डबल लहर बोल रहे हैं हम। ये हमारी स्टार्टिंग की पहली कॉइल है जिसमें हमारे चौदह टर्न रहेंगे, जो कि हमारी एक से आठ पे बैठेगी दोस्तों। ये देखिए इस प्रकार से हमको बिठा के वापस से इनमें वेज लगा देना है।
और अच्छे से जमा देना है दोस्तों। इसी प्रकार हमको दूसरी साइड से भी जमा देना है कॉयल को। ये देखिए, ये जो हमारा इनर रहेगा ये हमारा राइट साइड में से निकालना हमको, ये वाला इनर, और जो आउटर रहेगा वो लेफ़्ट साइड से निकलेगा दोस्तों। अब देखिए ये हमारी एक से आठ पे बिठा चुके हैं ये पहली कॉइल। अब दूसरी कॉइल जो रहेगी हमारी दोस्तों वो इसके जस्ट पास से हमको बिठाना है, जो कि हमारी एक से दस पे आएगी। ये देखिए इसके पास से इसमें आएगी एक से दस पे। तो चलिए इसको भी बिठा के दिखाते हैं हम आपको। हमारी जो एक से आठ पे जो हमने कॉइल बिठाई है दोस्तों, उसमें हमने चौदह टन लगाए हैं, फोर्टीन टन। और जो एक से दस पे जो बिठाना है हमको दोस्तों, उसमें हमारे थर्टी फोर टन रहेंगे, चौंतीस टन। और एक से बारह पे जो भी बैठेगी उसमें भी हमारे चौंतीस टन रहेंगे, थर्टी फोर टन। और एस डब्ल्यू जी हमारा रहेगा स्टार्टिंग का जीरो सेवन दोस्तों। इस प्रकार से बिठाना है इसको भी हमको, बहुत ही बढ़िया तरीके से बैठ जाएगी दोस्तों। ये देखिए, और दूसरी साइड से हमको हमारे सपोर्टर पेपर जो है वो निकाल लेना है और इनमें वेज डाल देना है दोस्तों। हमारे जो सपोर्टर पेपर लगाना, लगाने से बहुत हमारी सेफ्टी रहती है दोस्तों। ये देखिए हमारी कॉइल जम गई है। इस साइड से भी हम जमा देंगे अच्छे से। हमारी स्टार्टिंग का जो पिच रहेगा दोस्तों वो हमारा रहेगा पिच आठ दस बारह पे। ये देखिए हमारी ये कॉइल बैठ गई। अब तीसरी कॉइल हमको एक से बारह पे बिठाना है इसके जस्ट पास से। ये देखिए इस प्रकार से यहाँ से लेके यहाँ तक एक से बारह पे हमको बिठा देना है तीसरी कॉइल। ये देखिए इसका भी हमको आउटर लेफ़्ट साइड से राइट साइड में लेना है और इस प्रकार से कॉइल को बिठा देना है।
ये देखिए, इस प्रकार से हमको बिठा देना है दोस्तों। इसके अलावा आपको और कोई सवाल हो आपका तो आप हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ये देखिए दोस्तों, कॉयल हमको इस प्रकार जमा देना है और इस साइड से भी हम जमा देंगे कॉयल हमारी। ये हमारी तीसरी कॉयल स्टार्टिंग की बैठ गई है दोस्तों। इस प्रकार से बिठा देना है हमको, जो कि ये देखिए हमारा एक सेट कंप्लीट हो चुका है स्टार्टिंग का। अब दूसरा सेट हमको जस्ट इसके सामने बिठाना है दोस्तों। ये हमारा पहला सेट बैठ गया है स्टार्टिंग का, दूसरा सेट हमारा इसके जस्ट सामने बैठेगा दोस्तों। चलिए उसको भी आपको हम बिठा के दिखाते हैं। ये पहले हमको वेज निकालना पड़ेगी दोस्तों उसमें से, जिस पे हमारी पहली कॉइल जो रहेगी वो डबल बैठेगी, तो हमको वो वेज निकाल लेना है इसमें से। ये देखिए इस प्रकार से निकाल लेना है हमको वेज। ये देखिए इसमें हमारी पहली कॉइल जो रहेगी दोस्तों वो भी डबल बैठेगी। जिस प्रकार हमने पहला सेट बिठाया स्टार्टिंग का, उसी प्रकार ये हमारा दूसरा सेट भी बैठेगा। जस्ट इसके सामने एक से आठ पे हमारी कॉइल बैठेगी पहली वाली, जो कि हमारी डबल बैठेगी, डबल लेयर। इस प्रकार से हमको कॉइल को अच्छे से सेट कर लेना है दोस्तों। ये देखिए इस प्रकार से हमको बिठा देना है बहुत ही अच्छी तरीके से। अब जब स्लाट पेपर बीच में जो हमारे सपोर्टर पेपर ना लगाओ और कॉइल बिठाओ तो दोस्तों बहुत आराम से बिठाना हमको, ताकि हमारी वायर में स्क्रैच वगैरह ना लगे, नहीं तो हमारी मोटर अर्थ हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों इस प्रकार से हमको बिठा देना है और इस प्रकार से इस साइड से भी बिठा के हमको वेज लगा देना है। इसमें वेज लगा के हमको जमा देना है कॉयल अच्छे से, और हमको इस दूसरी साइड से भी कॉयल अच्छे से जमा देना है दोस्तों।
ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से ये हमारी दूसरी कॉइल जो बैठेगी ये हमारी एक से दस पे बैठेगी, जस्ट इसके पास से। तो चलिए इसको भी बिठा के दिखाते हैं हम अब आपको। ये देखिए इस प्रकार से इसको भी हमको बिठा देना है दोस्तों। ये देखिए आप कॉइल सेट सही से करोगे दोस्तों तो हमारी कॉइलें बहुत ही आसान तरीके से बैठ जाएगी हमारी स्लाटों में, कोई दिक्कत नहीं आएगी हमको। देखिए एक एक तार हमारे बैठ जाएंगे। और दूसरी साइड से हमको सपोर्टर निकाल लेना है। आप winding करने में इन सपोर्टरों को ज़रूर यूज़ करिएगा दोस्तों। बहुत से क्या करते हैं बिना सपोर्टर के भी बिठाते हैं, उसमें हमारी मोटर पंचर होने का डर रहता है दोस्तों। ये देखिए इसमें भी हम वेज लगा देंगे। वेज आप चाहो तो पुरानी अगर अच्छी हो तो पुरानी लगा सकते हो या फिर आप नई भी लगा सकते हो दोस्तों। ये देखिए इस प्रकार से हमको कॉइल जमा देना है इसमें और दूसरी साइड से भी हमको कॉइल अच्छे से जमा देना है दोस्तों। ये देखिए हमारी दूसरी कॉइल भी कंप्लीट हो गई है। अब तीसरी कॉइल जो कि हमारी लास्ट कॉइल है, जो हमारी लास्ट स्लाटें बची हैं दो, उनमें बिठाना है, जो कि हमारी एक से बारह पे पीछ रहेगा जिसका। तो चलिए ये भी बिठा के दिखा देते हैं हम आपको। ये हमारी स्टार्टिंग की लास्ट कॉइल है दोस्तों। इस प्रकार से ये देखिए हमारा ये जो सिरा है इस साइड में आएगा और लेफ़्ट साइड में जो हमारा आउटर है वो राइट साइड में आएगा दोस्तों, लास्ट कॉइल का। इन तारों की हमको विशेष ध्यान रख के ही बिठाना है दोस्तों कॉइल है हमारी। ये देखिए इस प्रकार से बिठा देना है और वेज लगा देना है हमको अच्छे से। ये देखिए इस प्रकार से दोनों साइड वेज लगा देंगे दोस्तों हम। और कॉइल को अच्छे से जमा देंगे। ये देखिए इस प्रकार से हमको जमाना है कॉइलों को, ताकि हमारी ऊपर रोटर में भी ना अड़े। ये देखिए हमारी ये कॉइल यहाँ से ठीक तरीके से जम गई है। इसी प्रकार इस साइड से भी जमा देंगे। कॉइल आपको बहुत बढ़िया तरीके से जमाना दोस्तों, ताकि हमारी कॉइल रोटर में भी ना अड़े ऊपर। ये देखिए इस प्रकार से जमा देना है।
देखिए दोस्तों, ये अभी हमारी, ये हमारा जो सिरा है इस साइड से, राइट साइड से लेफ़्ट साइड में हमारा जुड़ना चाहिए लास्ट कॉइल का दोस्तों, आमने सामने। ये हमारी दोस्तों winding कंप्लीट हो चुकी है इसकी। इस प्रकार से हमको winding करनी है दोस्तों। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.